Hello everyone and welcome to sports talk, जहां आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Suresh Raina के बारे में। सो अभी दो या तीन दिन पहले ही Suresh Raina ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया जब उन्होंने बताया कि वो I P L twenty twenty का हिस्सा नहीं होने वाले हैं और ये डिसीजन सुन के हम सभी बहुत ही हैरान हो गए थे। इस टॉपिक के ऊपर मैं उसी वक्त वीडियो बनाने वाला था, लेकिन मैंने उस वक्त नहीं बनाया क्योंकि मुझे एग्जैक्ट रीज़न नहीं पता था कि Suresh Raina ने क्यों ऐसा किया, क्यों वो I P L twenty twenty नहीं खेलने वाले। कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा लिखा था कि Suresh Raina को जो है U A E के होटल में अच्छा रूम नहीं मिला इसलिए वो वापस आ गए। कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा लिखा था कि क्योंकि CSK team में बारह से तेरह जो लोग हैं वो कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं इसलिए Suresh Raina वापस इंडिया आ गए हैं। लेकिन आज फाइनली Suresh Raina ने सामने से बता दिया है कि क्या है वो एग्जैक्ट रीज़न जिसकी वजह से वो I P L twenty twenty नहीं खेलने वाले। तो अभी आप लोग के स्क्रीन पे जो है ट्वीट डिस्प्ले हो रहा होगा जो कि Suresh Raina ने खुद किया है। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके ये पूरा ट्वीट पढ़ सकते हैं। सो इस ट्वीट में बेसिकली Suresh Raina ने यही बताया है कि उनका इंडिया आने के पीछे जो रीज़न था वो था उनका फैमिली प्रॉब्लम्स कुछ हो गया था। एक्चुअली उनके फैमिली के ऊपर जो कि पंजाब में है उनके ऊपर अटैक हुआ, वो भी बहुत ज़्यादा सीरियस अटैक हुआ जिसमें कि उनके अंकल और कज़न का जान भी जा चुका है और उसके अलावा उनकी बुआ और उनके कुछ कज़न्स जो है वो बहुत ही क्रिटिकली इंजर्ड हैं। सो ये बहुत ही एक तरह से बुरा हुआ Suresh Raina के फैमिली के साथ। और Suresh Raina ने रिक्वेस्ट की है पंजाब पुलिस से कि जो भी कल्प्रिट है इसका वो जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए और उनके फैमिली को कहीं ना कहीं इंसाफ मिले और Suresh Raina भी इससे जल्दी से जल्दी बाहर निकल पाएँ और उनके जितने भी मेम्बर्स हैं फैमिली के जो कि अभी क्रिटिकल हैं, हॉस्पिटल में हैं, वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएँ और जो भी है इनके पीछे वो मतलब पुलिस उनको पकड़े और इंसाफ मिले Suresh Raina और उनके फैमिली को। तो यही है वो एग्जैक्ट रीज़न जो कि Suresh Raina ने सामने से बता दिया है जिसकी वजह से वो I P L twenty twenty नहीं खेलने वाले। और समझ में भी आता है क्योंकि जब आपके फैमिली के साथ ऐसा कुछ हो जाए तो फिर आप उस स्टेट ऑफ माइंड में नहीं होते कि आप कोई बड़ा टूर्नामेंट या फिर कोई बड़ा मैच खेल पाएँ। उसके अलावा CSK कैंप से एक जो अच्छा खबर आया है वो ये है कि जितने भी जो स्टाफ मेंबर्स हैं CSK के और जो प्लेयर्स हैं जिनका कोविड के लिए पॉजिटिव टेस्ट आया था उनका जब फिर से टेस्ट हुआ है तब आज जो रिपोर्ट है उसके हिसाब से वो सभी नेगेटिव टेस्ट पाए गए हैं। सो ये उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। लेकिन कहीं ना कहीं बी सी सी आई को जो है अपने प्रोटोकॉल्स के ऊपर थोड़ा सा और ध्यान देना होगा, थोड़ा सा और स्ट्रिक्ट होना होगा, क्योंकि बीच में एक वीडियो भी आया था क्रिस गेल की तरफ से जिसमें क्रिस गेल ने बताया था कि किस तरह से जो है वहाँ पे बिल्कुल मतलब प्रोटोकॉल्स का सभी ठीक से पालन नहीं कर रहे, मास्क वास्क नहीं पहन रहे और जो बायोसिक्योर बबल है जिसका बी सी सी आई बात कर रहा था वो कितना सिक्योर है इसका भी कुछ गारंटी नहीं है। तो इस चीज़ के ऊपर बी सी सी आई और I P L governing council को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। प्लेयर्स का सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सभी प्रिकॉशंस का पालन करना बहुत ज़रूरी है कोविड से बचने के लिए। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। एंड में बस मैं इतना ही उम्मीद करूंगा कि Suresh Raina और उनके फैमिली के साथ जो चीज़ें हैं वो सब कुछ जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, नॉर्मल हो जाए और उनके फैमिली मेम्बर्स जो भी अभी क्रिटिकल सिचुएशन में है वो फिर से ठीक हो जाएँ जल्दी से जल्दी। और इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।